चलिए आईए से भी शुकरते एक और बड़ी खबर का बड़ी खबर 15 दिस्टंबर से शुरूरूगा यूपी विधान सबा का शीत कालिन सत्र आखरी सत्र है इसलिए यहन भी माना जा रहा है राजपाल आनंदी बैन पटेल ने अधिसुषना भी जारी कर दी है और तीन दिन तक यह विधान सबा का आखरी सत्र चलेगा आखरी सत्र में सरकार कर सकती है कई बड़ी घुषनाई राजपाल आनंदी बैन पटेल ने अधिसुषना भी जारी कर दी है इस वक्त की बड़ी खबर में आपको दिखा रहे है किस तरह से 15 दिस्टंबर से शुरू होने जा रही है यूपी विधान सबा की शीत कालिन सत्र राजपाल आनंदी बैन पटेल ने अधिसुषना भी जारी करके इसकी बात सामने रग दी है तीन दिन तक चल सकता है विधान सबा का ये आखरी सत्र इस सत्र एहम माना जा रहा है क्योंकि साक्ती सत्र में सरकार कई बड़े घुषनाएं कर सकती है 15 दिसंबर से शुरू होगा यूपी विधान सबा का शीत कालिन सत्र राजपाल आनंदी बैन पटेल ने अधिसुषना जारी किये साथ ही इस शीत कालिन सत्र को एहम भी माना जा रहा है क्योंकि इसमें सरकार कई बड़ी घुषनाएं कर सकती है तो 15 दिसंबर से शुरू होने वाली है यूपी शीत कालिन सत्र राजपाल आनंदी पटेल ने अधिसुषना भी जारी कर दी है तीन दिन तक विधान सबा का आखरी सत्र चलेगा जिसमें इस आखरी सत्र में सरकार कई बड़ी घुषनाएं कर सकती है